आदी की समस्याओं तो जड़ से खत्म हो सके और हमारा देश एक आज के पत्पर आगे बढ़ सके हमारा पहारा देश एक लोक्तांत्रिक डेश है जहां हर वर्ट के उल्ड पूरी कर चुका है वह नागरिक अपने वोट का इस्तेमाल करने के लिए स्वतंद्र है क्योंकि किसी सब्सक्राइब करते हैं कि सभी चुनाव जनता के भागी तारी से ही संपन होता है और साथ देश से लेगा राजी सहार कश्वेवं गाओं की किस्मत जनता ही ते करती है अब हम जो यह बोली है इसलिए कहा गया है जो है सचा और इमानदार वो है बोट का हगदार पार कर गया है पलस है वोट के हगदार होते हैं उसको हमेजा इमानदार होना चाहिए अब दूसरा नाम नीरंत मरी हमारे देश में 18 वर्ष अधिक उम्र के परतेक नागरिकों को भोट देने का अधिकार पराप्त है मत साता अपने मत का पड़ियो करके ही राष्ट के निर्मान और विकास में अपना फुन सवयो करें देश के परतेक नागरिकों को चुनाओं में अपना वोट का इस्तेमान करना चाहिए क्योंकि हर एक भोट देश के भावी भविस्ति और निर्मान में आगेदारी बनता है भाव एक लोग तांत्रिक देश है जहां हर नागरिकों को मत्तान करने का अधिकार परापता है जो एक इसा अधिकार है जिसके साथ और वैक्षी को अपने वीचारों पर एक दूसरे के समती और और समती दिखा सकते हैं चुनाओं से पहले कई अलग-अलग राजनितिक दल के उमीदबार अपने वीचारों की अजन्दा जन्ता के समक्ष देश करते हैं और वही उमीदबार के अजन्दा पर लोग समती दर्शाते हैं जिसे सबसे ज्यदा मत देते हैं वही उमीदबार परतिनीजी के रूप में चुना जाता है और देश के सभी विकास कामों के लिए जिमेबार होता है इसे नेहारनाग्रीकों को अपने मता अधिकार महत्म को समझना चाहिए। विकास में सबसब्स करें जिसे सबस्यूदा के विकास में समयूदा है एखाना है वोट देना देने जाना है इसलिए वोट देना ही परेगा सच्चे नागरी की है यहीं पहचान मतदान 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 अब किसरा नाम अम्रिता कुमारी यहां पर उपस्ति सभी को मेरा साधर पढ़ना मेरा अम्रिता कुमारी थी मैं बीए सगें हिंदी अरोष की छात्रा हूं अमित्ला के बारे में आप लोगी कुछ वर्णन करने जा सब्सक्राइब के लिए भारत और भारत के बाहर जाना जा रहा है मित्ला में माच मचनी दिलकुर्पता की तरवाश अपड़ा महत्मारी ग्रंदों में इसना उल्लेकर मैं में क्या गया विहां नेपाल के सीमा पर्टिहुत का पर्देश है जो कोशी और गणकी के बीच में इसके बाद मित्ला के आंकिम राजा कामेशोर सिंग्थे जोनिची सदावी में इसको समर्थन से ही युनियन और इंडिया राजव मिन का बिले हो गया इसके बाद मित्तिना मित्तिना के आंकिम राजा कामेशोर सिंग्थे जोनिची सदावी इसके समर्थन से ही इन राजव का बिले हो गया इसके बाद मित्तिना बहुत बना जाता है इसमें कई दोसे बुल्ग सामिल होते हैं यह एक महत्पूर्टी अवस्तल है यह कितना ख़ग मैं अपनी पानी को घंजान करें लोग सांध्रिक मजूद बना करें बहुत का उद्यान करें जाती घर्व के दोर पर दिवारों को आओ हम हम घंक के समान हाए कोई मीरी सिरह मित्टन करें जिसके लिए देश के हम बहुत सबसे पहले उसका हम समान करें एपर से निकले बाहर हाए आओ सब मिलकर मचदान करेें धेश के हरे नागिरिकों को मचदान करना अवर्शक जरूरी है क्योंकि हर किसी नागिरिकों को अमूल्य बोट देना वह जो इन हरना किन आरगी बोट देना कश्रारा आवश्रेक जरूरी है 18फर्श के 영zar करना अबर्शी में वर्श्य को है कि अधे-वार्इत्भ कर्ण से दोअ, पर देना औरना भूमय को vagy सच वर्ण को और सबीका आई जो अपने वादे निभाएगा वही सरकार बनाएगा जिसलिए एक, दो, तीन आया मतदान का दीन इस प्रोग्राम के सदर मौतरम आली जनाब डियेम सर, मेमान एजाजी, मेमान, खुशुशी और तमाम और अजज़त कामोईन वहाजिन कराम सलाम वादाब आजके इस प्रोग्राम में मैंने मर्दान करना की ज़री उस पर लब खुश्टाई करने की कोशिश कर रही हूँ, अगर मुझे नाचीज से खुश गलत हो जाए तो मौफी चाहूंगी अठारह वज से हमारे देश बठावाज जादी कमर के पटे एक नागरी को वोट देने का अधिकार है, मत दाता अपने मत का पयोद करके रास्त के निर्मावन और उसके विकास में पूर्ण सयोद कर सकते हैं, देश के हार एक नागरी को वोट का इस्तमाल करना चाहिए, क्य जाना है, देश को आगे, बढ़ाना है. जाना है। एक उंदिस से अपना भाग लिख सकते हैं, हम एक वोट रजाएज को प्रशा के लिए आपना इस बाग के लिए अपना बाग को दे रहे हैं, इसलिए सभी जब अपील है कि सब अपने वोट के लिए जाग रिपोल, तो इस पार मेरा एक पुर्चोकार यह मेरा पर्फन गोट है और मैं चाहूँ कि मेरे एक पोट से एक सर्कार बतले और इस देस्ट का भविश्च अच्छा ओगा इसा ना कहका मैं अपने वाली की विभाम जैतियु जैहे हिंजैवार मादान है सब की जिम्मेवारी किसी नहीं जोड़ना है मतदान बहुत जिम्मेवारी की चीज है इसलिए बहुत नहीं और हमारे टीम है जात शब्सक्त की बोलना चाहती है कि आज यहां पर हमें सुन रहे हैं मेरा अज सब्सक्ति हैं कि मतदान क्यों जरूरी है मेरे खादिम्मेवारी है कि हम अपने भविष्य को सुधार जलते हैं मतदान तकिरिया नहीं होता है मदान आने वाले पाथ साल और आने वाले हमारे भवश्य को उजागर करने का एक जर्या होता है बहुत लोग आज हम लोग के यहाँ पे बहुत सारे इंसान मदान नहीं देते क्यों को बोलते हैं कि मदान क्या है मदान जरूरी नहीं है मगर मैं उन लोग को बताना चाहती है कि मर्तान बहुत ज़रूरी है एक-एक मर्तान से ही हमारे पूरी देश, हमारे पूरी जन्ता का घविश जागर होता है तो मैं ये बोलना चाहूँगी और यहां पे जिस्ते भी छाकर है 18 प्रश है पीज हो मर्तान देश और अपना वोट देखें एक अच्छे नेता को एक अच्छे शाषक को चले ये आप लोग उसे अपील है पीज आप लोग सही शाषक, सही नेता और सही राजनेता को चले थैंक्यू